नमस्कार, मैं एम के माही, आप देख रहे हैं khas khabren bihar और मेरे साथ इस समय मौजूद है भिड़बड़ी पंचायत के जो हैं पैक्स प्रत्याशी अरुण कुमार मंडल जी, जो कि नॉमिनेशन किए हैं 16 तारीख को, जिनका जो है चुनाव होना है 19 तारीख को। आइए जानते हैं कुछ अरुण कुमार मंडल जी प्रत्याशी हैं, पैक्स प्रत्याशी हैं, क्या कुछ कहते हैं। सबसे पहले आप अपना जन जनताओं को बताएं कि आपका शुभ नाम क्या है।
अरुण कुमार मंडल मेरा शुभ नाम है सर।
आप इस बार पैक्स के जो है प्रत्याशी बने हैं, कितने कैंडिडेट हैं इस बार इस मैदान में भिड़बड़ी पंचायत में?
थ्री सर, तीन कैंडिडेट।
तीन कैंडिडेट हैं और दो कैंडिडेट का नाम आप बता सकते हैं?
जी, विनोद मंडल जी है, उसके बाद अशोक करदार जी है, नहीं गंगा प्रसाद करदार जी है।
तो चुनाव इस बार आप पैक्स चुनाव लड़ रहे हैं, इससे पहले भी कोई इलेक्शन आपने लड़े लड़े थे क्या?
जी, एक बार तो लड़े थे तो सर हम हार गए थे, और दूसरी बार तो नॉमिनेशन रद्द हो गया था। कुछ विपक्षी विरोधी पार्टी के बात पर चले गए थे, राजनीतिक मुद्दा पर लोग कुछ समझौता हुआ था, वैसा हुआ नहीं, इसके कारण जो है ना हम सदस्यता नहीं दे पाए, जिसके कारण रद्द हो गया था चुनाव।
अरुण जी, चुनाव के मैदान में हार जीत एक सिक्के की दो पहलू है। आप पिछली बार हारे थे, हो सकता है इस बार आपकी छवि अच्छा हो, जनता के दिल में अगर आप बसे हैं तो आपकी जीत होगी। क्या कहेंगे आप?
जी, जीत जो है सर इस बार सुनिश्चित है, जनता का आशीर्वाद है।
जी हाँ, जनता का आशीर्वाद है आपके ऊपर। और आप जनता से क्या क्या कहना चाहेंगे कि आप किस तरह से वोट मांगेंगे आप जनता जनता से?
देखिए सर, खाद ये सब और ढेर सारे धांधली है। पैक्स अध्यक्ष जो का काम है किसान का नेतृत्व करना। खाद
जी हाँ, किस पैक्स में पैक्स में धांधली धांधली तो होता ही है। जैसे कि एक खाद की समस्या आती है, लोगों को, किसान को खाद नहीं मिल पा रहा है। और जैसे कि लोग खेती करते हैं, अनाज को बेचने में परेशानी होती है। पैक्स में लोग, पैक्स अध्यक्ष जो बनते हैं कि सही कीमत पर अनाज नहीं लेते हैं। आप जीतने के बाद आपकी जो है क्या रणनीति रहेगी अरुण जी?
सारे समस्या किसान के दूर की जाएगी सर, हमारी प्रयास रहेगी।
जी अरुण जी बता रहे हैं कि जितनी भी समस्या है किसान का पैक्स के माध्यम से, वो समस्या को इनको हटाएंगे। इस इसी बात से इसी बात को कहकर जनता से ये वोट मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि मुझे इस बार जो है वोट दिया जाए।
जी।
अरुण जी बताएं कि इस जो है पंचायत में पैक्स के जो मतदाता है, पैक्स मतदाता की सूची है, कितने वोटर हैं?
चौदह सौ नवासी है सर।
मेरे चैनल के माध्यम से khas khabren bihar जो कि मेरा चैनल है, उसके माध्यम से आप जनताओं से क्या अपील करना चाहेंगे?
अपील यही करना चाहेंगे सर कि भारी बहुमत से विजय हमको बनाए और ये जितना यहाँ पर खाद का करप्शन है उसको दूर करने के लिए पूरी प्रयास करेंगे और दूर भी करेंगे।
आइए, चुनावी मेला है, भिड़ी पंचायत में तीन प्रत्याशी चुनावी मैदान में लड़ रहे हैं, कौन किसको पलटी मारता है वो देखने की बात होगी। लेकिन इस वक्त भिबड़ी पंचायत के कुछ ग्रामीण से मैं बात करता हूं, आइए कुछ जानना चाहता हूं। अभी पैक्स का चुनाव हो रहा है, आप किस प्रत्याशी को वोट करने जा रहे हैं?
हम अरुण मंडल को प्रत्याशी को वोट करने जा रहे हैं।
अरुण मंडल को वोट करने जा रहे हैं, तो किस, किस संदर्भ में उसको वोट करने जा रहे हैं, क्या सोचकर वोट दे रहे हैं अरुण जी को?
एक अच्छा व्यक्ति है, नौजवान है और कुछ करके दिखाने वाला है।
आप क्या कहेंगे चाचा जी?
हम तो वही कहेंगे कि हमारा समाज का है, बाल बच्चा है और
ये समाज के तो आपको तीनों कैंडिडेट समाज के ही हैं, लेकिन तीनों में आप इन्हीं को वोट देते हैं, क्या सोच कर देते हैं? आपकी उम्र को भी देखा जाए, काफ़ी उम्र है हो गया है, आप जब हमको लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा प्रत्याशी को कब जिता चुके हैं, बहुत दिनों से वोटिंग करते हैं और इस वक्त आपके कम समय बचे हैं, लेकिन इस समय आप अरुण जी को वोट दे रहे हैं, क्या सोच कर दे रहे हैं?
हाँ अच्छा व्यक्ति है, गरीब बच्चा है, इसीलिए।
आप क्या सोच कर अरुण जी को वोटिंग कर, कर रहे हैं आप?
देखिए अरुण जी अच्छा है उसके बाद जो हमारे किसान खाद का परेशानी होता है वो खाद के सुविधा होंगे और हम लोगों का जो अनाज बेचने की परेशानी होती है वो सुविधा।
वो आप किसको वोट देंगे आप?
हमरा तऽ कहै छी समाजोमे छै अपन बच्चा छै।
जी हाँ, तो आप ये दे-, दादी बता रही है कि समाज का बेटा है, बच्चा है, नौजवान है, शिक्षित है, इनको वोट दिया जाए और इनको जिताया जाए। पहले आपका शुभ नाम बताइए सर।
मेरा नाम शिवनारायण मंडल है।
शिवनारायण मंडल जी, अभी पैक्स का चुनाव हो रहा है, आप पैक्स चुनाव में किस प्रत्याशी को अपना बहुमूल्य वोट दे रहे हैं?
मैं जो अपना वोट ही नहीं, मैं और ही वोट दिलाने का पंचायत में काम कर रहा हूँ अरुण मंडल को, इसलिए कि वह युवा नेता है, हम लोग युवा है और युवा को बढ़ावा देना चाहते हैं। जो तीन कैंडिडेट है इस पंचायत में, वो है नौजवान से ऊपर है, कोई बूढ़े हैं, एक ही कैंडिडेट है जो कि युवा नेता है और हम लोग जो है युवा को बढ़ावा देना चाहते हैं कि चूँकि पंचायत में आके अच्छा ढंग से।